नमस्कार आप देख रैसिटी पोस्ट और मैं हूँ नेहां कॉंग्रेस महा सचीफ प्रियंका गांधी ने एक बाए फिर भारती जनता पार्टी पे निशाना साधा है चुकि वो उनका फर्ज और कर्तव दोनों ही बनता है कि वो सतरुप सरकार पे निशाना साधेले के निजबार प्रियंका गांधी ने ट्वीट कर कहा है कि बीजेपी सरकार अपनी नीतियों से आर्थिक तबाही लाती है प्रियंका ने कहा बीजेपी कारूबार को खतम करती हैं और जनता पर महँगाई का चाबुख भी चलाती है प्रियंका गांधी ने ट्वीट कर कहा है कि आम जनता दिन रात राह देख रही है कि भयानक मंदी से राहत कब मिलेगी प्रियंका ने इस बयान पे उत्तर प्रदेश में पेट्रोल और डीजल की कीमत बढ़ने के बाद क्या है अपने ट्वीट में आज तकी खबर को भी शेयर किया है आपको बता दे कि उत्तरप्रदेश की योगी सरकार ने सोमवार को पेट्रोल और डीजल पे वैट बढ़ा दिया योगी सरकार के इस फैसले के बाद राज्च में पेट्रूल की कीमत में 2.35 रुपे प्रती लीटर की बढ़ोतरी हुई है तो वही डीजल में 98 पैसे की बढ़ोतरी हुई है बढ़ीवी कीमत सोमवार की आधिराज से लागू हो गई प्रियंका गानी ने मंगलवार को ही RSS पर भी निशाना सादा त्वीटर के जरिये उन्होंने आरक्षन के मुद्दे पर संग को घेरा और कहा कि RSS के मनसूबे खतरनाक है आरक्षन पे बहस के बहाने से ये सामाजिक नियाए पे निशाना सादना चाहते हैं प्रियंका गान्धी ओडरा ने अपने ट्वीटर अकाउंट पे आगे लिखती है कि RSS का होसला बढ़ा हुआ है और मनसूबे खतरनाक है जिस समय भाजपा सरकार एक-एक कर जन पक्षधार कानूनों का गला घोट रही है उसी समय RSS ने भी लगे हाथ आरक्षन पे बहस करने की बात उठा दी बहस दो शब्दों का तो बहाना है मगर RSS DJP का असली निशाना समाजिक नया है लेकिन क्या आप ऐसा होने देंगे ये प्रियंका गांधी के सवाल है आम जनता से तो आपको अगर प्रियंका गांधी वाडरा की एक सवाल में दम नजर आता है और कॉंग्रेस की राजनीती सत्तारूट सरकार पे असरदार दिख्ती वी नजर आती है महंगाई पर उनका सवाल सही लगते है तो आपको ये खबर लाइक करनी चाहिए जानकारी फैलाने के लिए शेर करनी चाहिए और हमसे बल साथ बने रहने के लिए सब्सक्राइब करनी होगे क्या आप जानते हैं कि घर बेठे आप अपनी स्वास समस्याओं का सॉलोशन पा सकते हैं सौथ क्यार मुबाइल आप के द्वारा अधित जानकारी के लिए आप समपर कर सकते हैं हमारे फोन नंबर से हैं 9472-98111 9472-982222 सौथ क्यार आप सॉलूशन अट यूर फिंगर टिप्स